हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए दोस्तों, यानी कि पिछला वीडियो में कल जो है यानी कि 2021 का पेपर का जो कि 22 क्वेश्चंस को हल किए थे और आज जो कि यानी कि 23 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आज दोस्तों जो स्टार्ट करने वाला है यानी कि 23 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करने वाला है, क्योंकि पिछला वीडियो में जो हल किए थे दोस्तों यानी कि 22 क्वेश्चन हल किए थे, ठीक है ना। तो चलिए आज का सबसे पहला प्रश्न दिया हुआ है, उससे पहले अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि भविष्य में दोस्तों आप लोगों के लिए चैनल बहुत हेल्पफुल होने वाला है। ताकि मैं आप लोगों को ये बता दूं कि देखिए दोस्तों, मेरे पास यानी कि जितना कंटेंट है मैं आप लोगों तक पहुंचाने का मैं प्रयास कर रहा हूं, ठीक है। और देखिए दोस्तों यानी कि ये 2021 का पेपर है, साथ ही साथ 19 का पेपर भी कराऊंगा, ठीक है। उसके बाद जो है 15 का पेपर भी है, 16 का भी पेपर है, यानी कि जो जो पेपर अवेलेबल है मैं सब पेपर आप लोगों को एग्जाम से पहले यानी कि हल कराने का प्रयास करूंगा। तो आप लोग सारा वीडियो को जरूर देखिएगा और आप लोगों को ये पता चल जाएगा कि tg2 में किस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो चलिए तेईस नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन में दिया हुआ है डीसी मशीन में यांत्रिक दिष्टाकारी को किस नाम से जाना जाता है, ठीक है। यानी कि यांत्रिक दिष्टाकारी जो होता है दोस्तों उसको किस नाम से जानते हैं, ठीक है। यांत्रिक दृष्टाकारी जो होता है उसको किस नाम से जानते हैं, तो दोस्तों उसको जो जाना जाता है कम्यूटेटर ब्रश सिस्टम से जाना जाता है। किससे? कम्यूटेटर, ठीक है, कम्यूटेटर ब्रश सिस्टम से जाना जाता है, ठीक है। कम्यूटेटर ब्रश यानी कि सिस्टम से जाना जाता है, सिस्टम से जाना जाता है, जो कि ऑप्शन ए में दिया है commutator brush system. Correct answer जो होगा इसका ए सही हो जाएगा, ठीक है ना भैया। इसका आंसर जो सही होने वाला है ए सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का दिया हुआ है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का, देखिए न्यूमेरिकल है, ठीक है। और ये न्यूमेरिकल जो है थोड़ा यानी कि डीप में जाएगा, ठीक है। स्क्रीन भी छोटा है तो एक वीडियो में यानी कि मैं बोला था यानी कि पिछला वाला भी क्लास में कि जितना न्यूमेरिकल है मैं सभी का है ना एक ही वीडियो में हल कराने का यानी कि प्रयास करूंगा। जब यानी कि डेढ़ सौ फुट जाएगा और डेढ़ सौ में से अगर जैसे यानी कि दस न्यूमेरिकल आता है, ठीक है ना, तो मैं एक ही वीडियो में यानी कि सभी न्यूमेरिकल को हल कराने का प्रयास करूंगा, ठीक है। तो इसको स्किप करके आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि 26 नंबर क्वेश्चन से दिया हुआ है, यदि एक डीसी सीरीज मोटर गलती से किसी एकल फेज एसी आपूर्ति से जुड़ी है तो स्पंदित वाला गुण डैश होगा। किससे कह रहा है? यानी कि डीसी सीरीज मोटर है, ठीक है, और जुड़ा है किससे भाई? तो एसी से जुड़ा हुआ है। अगर एसी से जुड़ा हुआ है तो क्या होने वाला है? इसमें जो होगा दोस्तों स्पंदमान एक दिशी, एक दिशी होगा। क्या होगा? स्पंदमान, ठीक है, स्पंदमान एक दिशी होगा, स्पंदमान यानी कि एक दिशी होगा, जो कि ऑप्शन बी में दिया है। करेक्ट आंसर जो होने वाला है इसका बी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का दिया हुआ है, देखिए दोस्तों कोई कोई क्वेश्चन यानी कि इंग्लिश में भी है, ठीक है ना, क्योंकि हिंदी में भी था लेकिन यानी कि किसी कारणवश जो है यानी कि नहीं कुछ पता चल रहा था, तो इसलिए यानी कि हिंदी को उसको जो है इरेजर कर दिए है, ठीक है ना।
तो देखिए ऑप्शन, सॉरी सत्ताईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि which of the following not a part of nuclear reactor, ठीक है, यानी कि न्यूक्लियर रिएक्टर जो है दोस्तों, यानी कि न्यूक्लियर रिएक्टर जो है, ठीक है, यानी कि कौन सा पार्ट यानी कि नहीं होता है, जो ऑप्शन चार दिया हुआ है कौन सा पार्ट नहीं होता है, ठीक है, यानी कि न्यूक्लियर पावर प्लांट के बारे में पूछ रहा है क्या क्या होता है, तो यानी कि ऑप्शन ए में क्या क्या है, रिएक्टर रॉड, ठीक है, रिएक्टर रॉड होता है भाई, मॉडरेटर भी होता है, साथ ही साथ यानी कि स्लाइडिंग भी होता है, लेकिन यानी कि रिएक्टर बैटरी का यूज उसमें नहीं होता है, ठीक है, और नहीं वाला भी पूछा भी है, तो करेक्ट आंसर जो होगा इसका बी सही, सॉरी डी, डी सही हो जाएगा। डी तो नहीं दिया है, नंबर करके दिया है चार नंबर, हम डी बोलेंगे, आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा, ठीक है ना। तो चार नंबर इसका राइट आंसर होने वाला है, क्योंकि यानी कि न्यूक्लियर में जो नहीं उपयोग करते हैं वो रिएक्टर बैटरी का उपयोग नहीं किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चन में कारण निम्नलिखित में से क्या प्रदीपन से संबंधित है, यानी कि एल्यूमिनेशन से क्या संबंधित है भाई, है ना, एल्यूमिनेशन से। तो एल्यूमिनेशन का यानी कि जो लॉ है, ठीक है, ये लेबट का अवशोषण का नियम है, ठीक है, किसका, लेबट का, ठीक है ना, लेबट का अवशोषण का, ठीक है, लेबट का अवशोषण, ठीक है, लेबट का अवशोषण, ठीक है, लेबट का अवशोषण का लॉ है, ठीक है, यानी कि नियम है। तो ऑप्शन ए में क्या है, किरचॉफ्स का वोल्टा नियम, तो किरचॉफ्स का वोल्टा नियम तो है नहीं भाई ना, ठीक है ना, न्यूटन का गति का नियम है, ठीक है, ये जो है दोस्तों यानी कि लेबट का अवशोषण नियम पे वर्क करता है या संबंधित है, तो करेक्ट आंसर जो होगा इसका बी सही हो जाएगा, और बी सही भी है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, ये भी न्यूमेरिकल है, इसको भी स्किप करते हैं, है ना, इसको भी स्किप करते हैं, यानी कि नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, जो आएगा, जो सीरीज खत्म हो जाएगा डेढ़ सौ यानी कि एक सौ पचास प्रश्न जो है इसमें, ये टोटल अगर खत्म हो जाता है तो जितना न्यूमेरिकल होगा, चाहे पाँच हो या यानी कि दस हो या पंद्रह हो, ठीक है, सबको जो है एक वीडियो में हल कराएंगे, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया है तीस number, in a three phase induction motor squirrel cage rotor, ठीक है, यानी कि थ्री फेज इंडक्शन मोटर के अपेक्षा यानी कि स्क्वायरल केज रोटर का क्या क्या यानी कि भूमिका है उसके बारे में बताना है, ठीक है। ए में तो कह रहा है कि winding are keep open for the flexible connection, ठीक है। बी में कह रहा है winding are the place in the slot of the rotor core, ठीक है। और तीन नंबर में कह रहा है कि solid bars of the conducting material are place in rotor slot and short short through end ring one each side, ठीक है। तो यानी कि जो शॉर्ट जो रहता है दोस्तों वो इंड रिंग के द्वारा होता है, ठीक है। यानी कि जो शॉर्ट किया जाता है, यानी कि स्क्वायरल केज का रोटर को जो शॉर्ट करते हैं दोस्तों वो इंड रिंग से शॉर्ट करते हैं, ठीक है। किससे, यानी कि इंड रिंग के द्वारा यानी कि शॉर्ट किया जाता है, इंड रिंग के द्वारा यानी कि शॉर्ट किया जाता है। तो राइट आंसर इसका सी सही हो जाएगा, यानी कि तीन नंबर जो दिया हुआ है ये सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, है ना, क्वेश्चंस में कह रहा है कि which of the following wiring system is very costly, ठीक है। वेरी कॉस्टली का मतलब क्या हुआ, यानी कि जो ज़्यादा खर्च होता है, ठीक है, यानी कि ज़्यादा जो खर्च होता है दोस्तों किस वायरिंग में होता है, ठीक है, ज़्यादा जो खर्च होता है वो किस वायरिंग में होता है, ठीक है ना, किस यानी कि वायरिंग में होता है उसके बारे में बताना है। तो देखिए क्लीट वायरिंग यानी कि सबसे सस्ता होता है, ये ध्यान में रखिएगा। अब रही बात यानी कि सबसे ज़्यादा, यानी कि सबसे ज़्यादा जो खर्च होता है, यानी कि दीवार को काट करके पीवीसी पाइप के माध्यम से जो करते हैं, फिर उसको प्लास्टर में जो ढक दिया जाता है, उस वाइंडिंग में, उस वायरिंग में सबसे ज़्यादा खर्च होता है। और उस वायरिंग को जो कहेंगे दोस्तों वो कंड्यूट वायरिंग कहेंगे। क्या कहेंगे? कंड्यूट वायरिंग कहेंगे, ठीक है ना, कंड्यूट वायरिंग कहेंगे। ऑप्शन किस में दिया हुआ है, तो ऑप्शन सी में दिया है। राइट आंसर जो होने वाला है ऑप्शन इसका तीन नंबर होगा। आप कहिए कभी सी बोलते हैं, कभी तीन नंबर बोलते हैं, तो सी और तीन नंबर का मतलब क्या हुआ, वही हुआ जो मैं बोलना चाह रहा हूँ, ठीक है। आप लोग समझने का प्रयास कीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि ज्वार किसके कारण उत्पन्न होता है। अब चलिए सबसे पहले एक नज़र जाल, जाल डालते हैं कि ज्वार होता है क्या, और ये ज्वार जो है दोस्तों ये किस प्रकार का ऊर्जा है, ठीक है, गैर परंपरागत है या परंपरागत है। <clears throat> तो देखिए दोस्तों यानी कि ज्वार जो है गैर परंपरागत है, ठीक है, ये प्रदूषण से मुक्त भी होता है, ठीक है, इसके द्वारा जो बिजली पैदा होता है तो उसमें बहुत कम प्रदूषण देखने को मिलता है, ठीक है ना। तो देखिए ये जो होता है दोस्तों यानी कि ज्वार जो उत्पन्न होता है चंद्रमा, ठीक है, चंद्रमा, ठीक है, चंद्रमा और प्लस में यानी कि सूर्य का जो गुरुत्वाकर्षण खिंचाव जो होता है दोस्तों, यानी कि चंद्रमा और सूर्य का गुरुत्वाकर्षण जो खिंचाव होता है उसके कारण यानी कि ज्वार जो है, उसके कारण यानी कि ज्वार जो है दोस्तों वो उत्पन्न होता है। अब रही बात यानी कि ज्वार उत्पन्न कहाँ होता है, तो समुद्र के तट पे चले जाइएगा, आप लोगों को वहाँ पता चलने वाला है कि ज्वार होता है क्या, ठीक है। तो करेक्ट आंसर इसमें ए में दिया हुआ है चंद्रमा और सूर्य के गुरुत्वीय खिंचाव के कारण, तो राइट आंसर जो होने वाला है ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चन में कह रहा है किसी अनंत बस में कौन सी दो परिमाण स्थिर होते हैं, ठीक है। किसमें कह रहा है भाई, अनंत बस में कह रहा है, ठीक है, यानी कि इन्फिनिटी बस में कह रहा है। और इन्फिनिटी यानी कि बस में दोस्तों जो परिमाण उपस्थित होता है तो वो जो सबसे पहले यानी कि होने वाला वो वोल्टेज होता है, और उसके बाद जो होता है दोस्तों वो फ्रीक्वेंसी होता है, ठीक है, जिसको आवृत्ति कहते हैं। क्या होता है, वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी। ये में तो कह रहा है विद्युत धारा और आवृत्ति, आवृत्ति तो होता है लेकिन धारा नहीं होता है भाई, तो ऑप्शन पहला गलत हो गया। राइट आंसर यानी कि इसका बी सही हो जाए, क्योंकि बी में जो दिया हुआ है वोल्टता और आवृत्ति दिया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चन में कह रहा है the speed of the three phase induction motor can be controlled by, यानी कि 3 phase induction motor, ठीक है, 3 फेज यानी कि इंडक्शन, ठीक है, induction motor का जो स्पीड होता है दोस्तों, जो स्पीड होता है वो किसके द्वारा यानी कि कंट्रोल करते हैं, ठीक है, किसके द्वारा कंट्रोल करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो कंट्रोल किया जाता है या तो आर्मेचर वोल्टेज कंट्रोल होगा, है ना, या तो आर्मेचर वोल्टेज कंट्रोल होगा, या तो फील्ड वोल्टेज कंट्रोल होगा, या फील्ड के द्वारा कंट्रोल करेंगे या आर्मेचर के द्वारा कंट्रोल करेंगे, ठीक है, किसी एक में से उसके द्वारा यानी कि किया जाता है। तो यानी कि डी में जो दिया हुआ है वो आर्मेचर वोल्टेज कंट्रोल दिया है, तो करेक्ट आंसर जो होगा इसका डी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है इन रेडियोमीटर, ठीक है, in radiometer the unit of radiant flux, ठीक है, किसका पूछ रहा है भाई, यानी कि रेडिएंट फ्लक्स का पूछ रहा है। आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा, ठीक है, यानी कि रेडिएंट फ्लक्स का जो यूनिट होता है दोस्तों वो वाट होता है। क्या होता है भैया, वाट होता है। आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, है ना, रेडिएंट फ्लक्स का जो यूनिट होता है वो वाट होता है, ठीक है, जो कि ऑप्शन सी में दिया है वाट। राइट आंसर जो होगा इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, यानी कि 3 नंबर सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि पवन टरबाइन प्रणाली द्वारा उत्पन्न विद्युत शक्ति किस प्रकृति की होती है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, यानी कि पवन के द्वारा। अब रही बात पवन क्या है भाई, तो पवन चक्की, ठीक है, क्या समझिए, पवन चक्की। तो पवन चक्की का मतलब क्या हुआ, यानी कि हवा के द्वारा, ठीक है, हवा के द्वारा, हवा के द्वारा क्या भाई, तो हवा के द्वारा यानी कि विद्युत पैदा करना, ठीक है, हवा के द्वारा क्या, तो विद्युत पैदा करना, इसी को क्या कहते हैं, पवन चक्की कहते हैं, ठीक है ना। और ये जो पैदा करता है दोस्तों, यानी कि डीसी जो है नहीं पैदा करता है, ठीक है, ओनली फॉर एसी जो है यानी कि एसी का उत्पादन ये करता है। तो करेक्ट आंसर जो होगा इसका एसी वाला हो जाएगा, जो कि ऑप्शन ए में दिया है, राइट आंसर इसका ये सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न इसका दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि प्रत्यावर्तित के रेटेड वोल्टेज के संबंध में बिना लोड वाले वोल्टेज से रेटेड वोल्टेज में प्रतिशत परिवर्तन को डैश कहा जाता है, ठीक है, यानी कि V N L minus V F L और बट्टा में वी एफ एल, ठीक है। ये क्या है दोस्तों, यानी कि वोल्टेज रेगुलेशन है। अगर इसको मल्टीप्लाई 100 से कर देते हैं तो इसका नाम जो होता है दोस्तों वो वोल्टेज रेगुलेशन होता है, वोल्टेज रेगुलेशन होता है, ठीक है, वोल्टेज रेगुलेशन होता है, वोल्टेज रेगुलेशन होता है, जो कि ऑप्शन ए में दिया है वोल्टेज विनियम, ठीक है। करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि the The algorithm the algorithm used to extract minimum sorry maximum power from the renewable source, ठीक है, renewable source is known as, ठीक है। तो रिन्यूएबल सोर्स का जो मैक्सिमम वैल्यू होता है दोस्तों एमपीपीटी के द्वारा, ठीक है, एमपीपीटी के द्वारा यानी कि मेजर करते हैं, जो कि ऑप्शन तीन में कह रहा है, ठीक है, तीन में दिया है, राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका तीन सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला प्रश्न जो दिया है, निम्नलिखित में से क्या इलेक्ट्रिक फ्यूज से संबंधित विशेषता नहीं है, यानी कि इलेक्ट्रिक फ्यूज का जो विशेषता होता है वो क्या-क्या होता है भाई। तो सबसे पहले इसका यानी कि गलनांक पे बात कर लेते हैं, इसका यानी कि एक गलनांक भी गुण है या अवगुण है जो समझिए, ठीक है। और रही बात यानी कि चालकता, ये चालकता भी इसमें होता है, ठीक है, साथ ही साथ यानी कि रेटिंग भी होता है। क्या होता है भाई, रेटिंग भी होता है। लेकिन यानी कि फ्रीक्वेंसी जो है, ठीक है ना, फ्रीक्वेंसी की अगर बात किया जाए तो ये कभी यानी कि फ्यूज में जो है यानी कि देखने को नहीं मिलता है, और नहीं वाला पहचानना भी था तो करेक्ट आंसर इसका ये सही हो जाएगा। और ए में जो दिया हुआ है आवृत्ति दिया हुआ है यानी कि फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि किसी परिणामित्र की कोर के पदार्थ के लिए शैथिल्य पास हिस्टेसिस लूप कैसा होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यानी कि शैथिल्य यानी कि लूप जो होता है यानी कि हिस्टेसिस लूप जो होता है वो तो सबसे पहले यानी कि लंबा होना चाहिए और उसके साथ यानी कि संकरा होना चाहिए, ठीक है। संकरा का मतलब क्या होता है, यानी कि संकरा है, ठीक है, और इसका मतलब इस प्रकार का होता है, ठीक है ना, इस प्रकार का होता है, ठीक है, यानी कि बीच में जो बीच का जो भाग होता है थोड़ा उठा सा होता है, ठीक है, कुछ अजीब सा होता है, ठीक है। ये फिगर बनाने में थोड़ा दिक्कत हो रही है, तो यानी कि इस अजीब सा होता है, इस यानी कि इसी को यानी कि सरकरा कहा जाता है, ठीक है, सरकरा कहा जाता है। ऑप्शन ए में दिया है लंबा और सरकरा, तो करेक्ट आंसर जो होने वाला है ये इसका सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन से दिया हुआ है, है ना, क्वेश्चन में दिया है the reason for the crawling in the induction motor, ठीक है। क्राउलिंग जो इंडक्शन मोटर में होता है किसके कारण होता है, तो क्राउलिंग जो होता है दोस्तों हार्मोनिक्स के कारण होता है, ठीक है, हार्मोनिक्स के कारण होता है, जो कि ऑप्शन किस में दिया हुआ है हार्मोनिक्स, तो ऑप्शन बी में दिया है। करेक्ट आंसर जो होने वाला है ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, ठीक है ना। आज जो है लगभग 50 तक प्रश्न को देखने का प्रयास करेंगे, तो आप लोग वीडियो में यहीं तक जरूर बने रहिएगा। देखिए 44 नंबर क्वेश्चन में दिया है कि शंट एडमिटेंस सर्किट के लिए परेशन लाइन प्रचालन किया है, ठीक है, किसके लिए कहा है, यानी कि एडमिटेंस के लिए, है ना। एक इंपिडेंस होता है और एक एडमिटेंस होता है, तो सबसे पहले एडमिटेंस पे बात कर लेते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों यानी कि पैरामीटर जो होता है वो चार प्रकार का होता है, ठीक है। पैरामीटर, पैरा यानी कि मीटर जो होता है चार प्रकार का होता है, क्या क्या होता है, ए होता है, बी होता है, सी होता है और डी होता है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यानी कि ए और डी का कोई इकाई नहीं होता है, ठीक है, इकाई भी पूछ लेता है इसका, यानी कि कोई इकाई नहीं होता है। लेकिन यानी कि बी का जो इकाई होता है दोस्तों ओम होता है और सी का जो इकाई होता है दोस्तों यानी कि महो होता है। क्या होता है भाई, इसका इकाई की अगर बात किया जाए, ठीक है, इसका इकाई जो बी का इकाई ओम होता है और सी का इकाई महो होता है। अब रही वैल्यू का बात, ठीक है, तो ए का जो वैल्यू होता है दोस्तों वो एक होता है, ठीक है, और बी का जो वैल्यू होता है दोस्तों यानी कि जीरो होता है, सी का जो वैल्यू होता है दोस्तों वाई होता है और डी का जो वैल्यू होता है दोस्तों एक होता है। ये ध्यान रखिएगा, ये एडमिटेंस के केस में है, ठीक है। इंपीडेंस के केस में भी होता है, उसको भी यानी कि नेक्स्ट वीडियो जो कराएंगे, ठीक है ना, उसमें आप लोगों को यानी कि बताने का हम प्रयास करेंगे। तो ये डाटा को ध्यान में रखिए, क्वेश्चन फंसेगा इस बार, ठीक है। तो ये जो डाटा दिया है यानी कि एक जीरो वाई एक किस में दिया है, ठीक है, एक दिया है, जीरो दिया हुआ है, वाई दिया हुआ है और एक दिया हुआ है, यानी कि ऑप्शन ए में दिया है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चन में कह रहा है कि in a in a thermal power plant the role of a super heater, ठीक है, यानी कि सुपर हीटर का वर्क क्या है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यानी कि ये जो बॉयलर सुपर हीटर का जो मेनली वर्क है, और चार नंबर में कह रहा है कि रिमूव द यानी कि मॉइस्चराइज्ड, ठीक है। मॉइस्चराइज का मतलब क्या हुआ, यानी कि नमी, ठीक है, नमी हुआ, और नमी को क्या करता है भाई, उसको यानी कि कम कर देता है, नमी को क्या करता है वो कम कर देता है। तो करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन इसका यानी कि चार सही होने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चन में कह रहा है समानांतर क्रम में जुड़े दो प्रतिवर्तितों के बीच फेज अंतर का पता लगाने के लिए प्रयोग किए जाने वाला यंत्र इनमें से कौन सा है। और यानी कि प्रतिवर्तितों के बीच जो फेज अंतर का पता लगाते हैं, ठीक है, ये जो पता लगाया जाता है दोस्तों यानी कि सिक्रोस्कोप के द्वारा, किसके द्वारा, सिक्रोस्कोप के द्वारा यानी कि पता लगाते हैं, ठीक है ना। ऑप्शन किसमें दिया है, सिक्रोस्कोप, ऑप्शन बी में, बी में दिया है, यानी कि दो नंबर में दिया है। राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका यानी कि बी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अगला प्रश्न दिया है, क्वेश्चंस में कहा रहा है the reliability the reliability of conduct conduit wiring system, ठीक है, यानी कि कंड्यूट वायरिंग सिस्टम का जो रिलायबिलिटी होता है, ठीक है, रिलायबिलिटी जो होता है वो किस प्रकार का होता है। तो देखिए दोस्तों एक्सट्रीमली गुड होता है, यानी कि अच्छा होता है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर किस में दिया है, डी में दिया है, ठीक है, एक्सट्रीमली गुड होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कहा रहा है कि the thickness of insulation of conductors one cable dependence on, यानी कि जो थिकनेस होता है यानी कि इंसुलेशन जो होता है वो किस पे डिपेंड करता है, करंट पे डिपेंड करता है या वोल्टेज पे डिपेंड करता है। तो देखिए दोस्तों ये जो डिपेंड करता है ओनली फॉर वोल्टेज पे डिपेंड करता है, जो कि ऑप्शन बी में दिया है। करेक्ट आंसर जो होगा इसका बी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, आज का आखिरी सवाल और पचास नंबर क्वेश्चन है, एक महासागरीय तरंग द्वारा उत्पन्न विद्युत शक्ति द्वारा निर्धारित की जा सकती है। इसको जो निर्धारित करेंगे जयावक्रीय जल तरंग द्वारा, ठीक है, जयावक्रीय, ठीक है, जयावक्रीय जल तरंग द्वारा, किसके द्वारा, जयावक्रीय जल तरंग के द्वारा, ठीक है, तरंग के द्वारा, जो कि ऑप्शन बी में दिया है। करेक्ट आंसर इसका बी सही हो जाएगा। बाकी का जितना प्रश्न है नेक्स्ट वीडियो में देखने का प्रयास करेंगे, तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर कीजिएगा ताकि आप लोगों को भी ये एहसास हो सके, ठीक है, कि किस प्रकार से क्वेश्चन tg2 में पूछा जाता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।